डियर फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं स्पर्म की स्ट्रक्चर के बारे में। आप सभी को पता है कि ये जो स्पर्म है, इनका फॉर्मेशन मेल की बॉडी में जो टेस्टिस होती है वहीं पर होता है, ठीक है। और जो स्पर्म बनते हैं इस प्रोसेस को हम बोलते हैं स्पर्मेटोजेनेसिस। यहाँ पर हम सीखने वाले हैं एक स्पर्म की स्ट्रक्चर किस टाइप से अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइडेड होती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं हम, ये है स्पर्म की स्ट्रक्चर और ये मेनली थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है। सबसे ऊपर वाला जो इतना इतना पार्ट है इसको कहा गया है हेड। इसके नीचे ये वाला जो पार्ट है इसे कहा गया है नेक, यानी कि ये स्पर्म की गर्दन वाला पार्ट है, ठीक है। इसके बाद ये इतना जो पार्ट है ये है स्पर्म की टेल, ठीक है। ये टेल क्या करती है तो इसे आगे की ओर मूवमेंट करवाने में हेल्प करती है टेल। आगे देखते हैं जो हेड है इसके अंदर सबसे ऊपर के साइड जो दे रखी है ये आउटर कवरिंग वाली जो लेयर है इसे कहा गया है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्यों कहा है इसको? क्योंकि ये अंदर के साइड जो प्लाज्मा है उसको कवर करने का काम करती है, यानी कि प्लाज्मा को आसपास से घेरने का काम करती है, इसलिए इसको नाम दिया गया है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ओके, ये वाला जो पार्ट है इसको कहा जाता है एक्रोसोम, और ये जो एक्रोसोम है इसी के अंदर भरे हुए रहते हैं एंजाइम्स। ये एंजाइम्स क्या करते हैं तो जो ओवम के ऊपर चारों ओर एक लेयर होती है जिसको हम जोना पेलुसिडा बोलते हैं, उसको डिसॉल्व करने के काम में आते हैं ये वाले एंजाइम्स। ये एंजाइम ही है जिनकी हेल्प से फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस आगे कंप्लीट हो पाती है। अगर ओवम की जो वॉल है वो डिजनरेट नहीं होगी, वो घुलेगी नहीं, तो जो न्यूक्लियस का अंदर का ये मटेरियल है, इसका स्पर्म के न्यूक्लियस का अंदर का मटेरियल है, ये ओवम के न्यूक्लियस से मिल नहीं पाएगा, ठीक है, और आगे के जो फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस है वो कंप्लीट नहीं हो पाती। तो यहाँ पर जो एक्रोसोम है ये क्या काम करता है, ये एंजाइम रखता है और इसी की हेल्प से फर्टिलाइजेशन होता है। अब ये जो एक्रोसोम है इसका फॉर्मेशन सेल के अंदर जो गोल्जी बॉडीज होती है, जिनको हम गोल्जी एपरेटस भी बोलते हैं, उनसे होता है एक्रोसोम का फॉर्मेशन, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पार्ट है इसका स्पर्म का न्यूक्लियस कंटेनिंग क्रोमोसोमल मटेरियल। ये है स्पर्म का न्यूक्लियस वाला पार्ट और यहीं पर होता है क्रोमोसोमल मटेरियल, और ये क्रोमोसोमल मटेरियल ही है जिससे कि फादर के जो भी कैरेक्टर है वो बच्चे में आ पाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आगे है यहाँ पर ये नेक वाला पार्ट, यानी कि ये गर्दन वाला पार्ट है स्पर्म का। आगे बताया है इसमें यहाँ पर ये वाला जो पार्ट है यह मिडिल पीस, मिडिल पीस कहलाता है और इसके अंदर बने रहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। यहाँ पर ये जो है वो क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया है। ये आड़ी लाइंस में ऐसे शो किए गए हैं यहाँ पर।
अब ये माइटोकॉन्ड्रिया क्या करते हैं, ये जो स्पर्म है उसको एनर्जी देने का काम करते हैं। यानी कि ये जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो क्या करते हैं, पावर हाउस का काम करते हैं, यहाँ पर एनर्जी का ये फॉर्मेशन करते हैं और इसी कारण से ये जो स्पर्म है वो आगे की ओर मूवमेंट कर पाता है और जो फीमेल का यूटेरस है इसमें फेलोपियन ट्यूब तक पहुंच पाता है। आगे लास्ट पार्ट है इसका टेल। ये जो टेल है वो इस टाइप से आगे की ओर इस टाइप से मोशन करती रहती है, जिसकी हेल्प से ये जो स्पर्म है इसका आगे वाला पार्ट आगे बढ़ता रहता है। तो ये थे हमारी स्पर्म की स्ट्रक्चर।